प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, ईश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर ग्यान जगना टॉ बचू अलकंष के अम्रूंस सत्गुर्देव की जै बंदी छोड़ कबीर परमेश्वर जी की जै बंदी छोड़ गरीब दास जी माराज जी की जै स्वामी राम देवानन जी गुरू माराज जी की जै गरीब नमा नमा सत्पुर्शकों नमसकार गुरु की नहीं सुर्नर मुनिजन सादुमा संतों सर्वस्दी नहीं सत्गुरु साहब संत सब डंड़ो तम परनाम आगे पीछे मज हुए तिन कुजा कुरुवान नराकार निर्विसम काल जाल वेवंजनम निरलेपम निज निर्गुनम अकल अनुप बेशंदुनम सोहं सुर्ती समापतं सकल समाना निर्तल उज्वल हिरंबर हर्दमं बेपरुवा अताहे वार पारनें निर्विसम निर्विसम्ड वेवंजनम अनुप गलताना करोवनुग्रसोई पारस्पद परुवानौ आदि गनेसमनाउं गननायक देवन देवा चरनकमलोलाउं आजन्त करूँ सेवा प्रम्सक्ती संगीतं रिदिशिदातासोई अवगत गुने अतीतं सत्पुरस निर्वोही जगदंबा जगदिसं मंगलरूप मुरारी तनमन अर्पों सीसम भगति मुक्ती बंडारी सुर्नर मुनिजन द्यावें बिर्मा विश्णो महेशा सेस सेस वकगावें पूजे आज गनेशा इंदर कुबेर सरीखा वरूंदर हम्राई जावें समरत जीवन जीका मन इच्छा फल पावें तेतिस कोटिया दारा जावें सेस अठाशी उत्रें भाउजल पारा कट है यम की फाशी तेतिस कोटिया दारा जावें सेस अठाशी उत्रें भाउजल पारा कट है यम की फाशी कर जोरूं विनती करूं दरूं चरण परशी से गुरू जी राम देवानद जी महराज ने दियो नाम बक्सी कोटी कोटी सिजदा करूं कोटी कोटी परणाव चरण कमल में राखियो में बांदी जा में गुनूं कुता हूं गुरू देव का राम पाल दास का नाम गले प्रेम की जेवडी जाखे चोहां जाओं तो तो करो तो बावडूं दूर दूर करो तो जाओं जो राखो तो ही रहूं जो देवो सुखूं परम पिता प्रमातमा पूर्ण परम सारी सिर्ष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश वर्जी की असीम करपा से हम सभी प्राणियों को सत्संग सुनने को अपलब्द हुआ पुन्यातमों सत्संग के अंदर ये जानकारी दी जाती है कि ये मानों स्रीर प्राणी को किस उदेशे से प्राप्त हुआ है हम अन्य प्राणियों को देखते हैं जो किरियाएं वो कर रहे हैं वो मनुष भी कर रहा है यदि मनुष का इतना ही कारिय होता जितना पसू और पकसी करते हैं संतान उत्पत्ती उनकी परवरिस और फिर मर्तू तो मानों स्रीर की कोई हो सकता नहीं थी सत्संग से जानकारी होती है कि मानों स्रीर का एक बहुती अन्मूल कारिय इन क्रियाओं से भिन है और ये दूसरे सब्दों में ये कहें कि मनुष जिवन का मूल कारिय ही अन्य है वो कौन सा है वो सत्संग से पता चलता है कि आत्म कल्यान करवाना ये मनुष जिवन का मुख्यवदे से है और इसी के लिए मुख्यवन का एक सू आवसर पराप्त होता है इस सू आवसर को हम सत्संग के अभाव से तत्वग्यान ना पराप्त होने के कारण पसू पक्सियों जैसी के लियाओं में ही वेर्थ कर चले जाते हैं और जिस दिन सत्संग पराप्त होता है सत्संग के वच्चन हमारे हर द्यम पहुंचते हैं आत्मा अग्यान से जाग कर ग्यान ग्रहन करती है उस समय इसको पिछले गए हुए समय का बहुत पस्टा अताप होता है पनात्मा हम कहां रह रहे हैं ये कैसा लोग है और यहां जनम मर्तू हो रही है किसी भी प्राणी को एक सेकंड का ये विश्वास नहीं के मैं यहां रहूँगा के नहीं रहूँगा और हम फिर भी सत्रक नहीं हो रहे हमें हमारे अंदर डर नहीं रहा इतना तो डर है के मेरी मर्तू ना हो जाए अन्यकी होती है तो कारण जानकर हम संतूष्ट हो जाते हैं कि कैसे मर्तू हुई रोगी था अच्छा रोगी था दूसरे की पता लगता है कैसे मर्तू हुई दुर गटना हो गई अच्छा दुर गटना से हो गई तो हमें ये चिन्ता नहीं बनती कि कभी ऐसा हमारे साथ भी होगा तो ये सब कारण क्या है इसका एक कारण तो ये है कि इसका विकलब का ग्यान नहीं था हमे कि ये तैसा सब के साथ होता है होता रहेगा इसका विकलब क्या है ये ग्यान नहीं था और ये ग्यान होगा इब सत्संग से और सत्संग विस्वे में आकर के क्योल प्रमात्मा ही फरमाते हैं पूर्ण प्रमात्मा ही स्वे में आकर के सत्संग यानि तत्व ग्यान परचार करते हैं उस प्रमात्मा के अतिरिक्त जो भी सत्संग का नाम लेकर के वचन सुनाए जाते हैं वो सत्संग नहीं होता वो जनता को मिस्गाइड करना और सचाई से दूर रखना ही वो उन वचनों का कारिय होता है जैसा कि आप जी कोई सत्संग सुनने को प्राप्त हुआ और ये दास वो सत्संग सुनाता है जो प्रमात्मा ने आकर के स्वम अपने मुख कमल से बोला था जिसके विशे में शिरी मद भगवत गीता अद्धाय नमबर 4 के सलोक नमबर 32 में कहा है कि अर्दुन जो तुने अभी ग्यान सुना गीता जी अद्धाय नमबर 4 के सलोक नमबर 35 से लेकर 31 तक यगों की जानकारी आपने सुनी यगमिन धार्मे कनुष्ठानों की जानकारी 31 तो कोई किसी प्रकार से साधना करता है कोई किसी प्रकार से कोई देवताओं की पूजा करता है कोई केल सवज्धाय ही करता रहता है कोई कोई प्रणायाम करके ही संतुष्ट है, कोई अइंसावादी तीक्षण वरत रखता है, जैसे मुँपा पट्टी बांध के, नंगे पैरों घूमना, और ये सभी सादक अपनी अपनी किरियाओं को पापनासक जानते हैं, पापनासक कारत है प्रमात्मा प्राप्ति, जब क्योंकि पापनास हो जाएंगे, यानि ये सुद्ध हो जाएगा, तब प्रमात्मा मिलेगा, तो कहने का भाव ये है कि चौथे जाये कि बातीसमें सलोक में जो बता है, कि सभी सादक अपनी अपनी सादनाओं को सत मान कर, यानि पापनासक जानते हैं, ये दिन कोई ये पता चल जाये कि सादना विर्थ है, तो कोई भी ना करे उनको तुरुंत त्याग देगा, तो यहां चौथे जाएगे, बतीसमें सलोक में पताया है कि जो पत्तीस से लेकर इकत्तिस तक, धार्मे कनुष्ठानों की जो जानकारी है ये गों की, इस परकार के, विस्तार के साथ ध यहां चौथे जाएगे, बतीसमें सलोक में, शिरीमत भगवत गीता में, के मूल पाठ में लिखा है कि बर्मने मुखे, यह अनुवाद करताओं ने गडबड कर दी, बर्मने मुखे का अर्थ कर दिया, वेद की वानी कर दिया, जबकि इसका अर्थ बनता है, सचीदा नंद गनबर्म की वानी, बर्मने मुखे का अर्थ सचीदानन्द गनबर्म की वानी बनता है, शिरीमत भगवत गीता अज्जाय नमर 17 के सलोक 23 में, इन ही अनुवाद करताओं ने, बर्मने का अर्थ किया है सचीदानन्द गनबर्म, वाठी कर दिया, क्योंकि यहां विचलित गनबर्म की वाणी में, यहां पर मुखे सब्द लिखा है, बर्मने मुखे का अर्थ सचीदानन्द गनबर्म की वाणी में, यहां पर मुखे सब्द लिखा है, बर्मने मुखे, मुखे का अर्थ होता है, जो वाणी परमातमाने स्व्म यहां दर्ती पर परगट होक है, उस कबीर वानी में, यह लिखना था, उस कबीर वानी में विश्थार के साथ कहे गए हैं, और उनको जानने के बाद फिर तू सर्वथा कर्म बंदर से मुक्त हो जाएगा, तो सचीदा नंद घनपरम ने स्वेमा करके अपनी वानी में जो ग्यान दिया है, वो ग्यान है, सेस जैसे अभी तक हम अज्ञान आधार से सुना करते थे, के शिरी ब्रमा जी, विश्णु जी, शिव जी ये अजरो अमर हैं, सरवेश्वर हैं, इनके कोई माता पिता अर्था जनक नहीं है, ये अज्ञान था सथसंग नहीं था, जबकि इनकी जीवनी में लिखा है, कि ये नासवान हैं, इनकी जनम मरतू होती है, दुरगा इनकी माता है, और काल रुपी ब्रम इनका पिता है, तो ये अज्ञान था, अब यहां थोड़ा सा परमान देना पड़ेगा, नहीं तो भक्त पर्थम बार इस बात को सुनेगा, परमा विश्णों में इस नासवान है, इनकी जनम मरतू होती है, तो बिदक जागा, और हो सकता है फिर ये कभी वचन भी ना सुनेगा, उसका दूर भागे होगा, क्योंकि सचाई से दूर भागना नहीं चाहिए, सचाई को धैरिये पूरक सुनना चाहिए, फिर विचार कर saying, जनमाै विचे,学ी ऑन चाहिए, मिश्वां हो उसका नहीं ठोपन ऑ्रिमा करेंसे कर honestly अब हमें सत्ते मिलेगा, अब हमें सत्ते मिलेगा गर्हन करेंगे, हमारा सब का मोक्स हो जाएगा, अब देखिएगा, थुड़ा प्रमान दिखाते हैं, श्री दीवी पॉराओन में, और ये गीता प्रैस गोरवपूर से प्रकासित है मुद्रित भी वहीं से है गीता प्रकासिक हैं मुद्रक हैं गीता प्रैस गोरवपूर गोविन बहुन कारियाल है कुलकाता का संस्थान इसके 123 पर्ष्ट को ही पढ़ेंगे कि इसमें बहुत से संसे दूर हो जाएंगे। तीसरा सकंद शरीमत देवी भागोता पढ़ रहे हैं 123 प्रिष्ट देखिएगा। तुम भगवान विश्णु जी अपनी माता दुर्गा के विशे में कह रहे हैं। सतूची करते हुए तुम सुद सुरूपा हो। यह सारा संसार तुम यह से अद्वासित हो रहा है। तुम भाव माने जनं और तिरो भाव मने मर्टू हुआ करता है। परकरती और सनातनी देवी हो। फिर यहां कहा है यह सब्सक्र लिखा है अविर भाव मने जनम भगवान विश्मु जी स्विकार करे है कि मैं बर्मा और संकर हम सभी का जनम और मर्टू हुआ करता है केवल तुम ही नित हो यानि अविनासी हो जगत जन्नी हो परकरती और सुनातनी देवी हो यह भी याद रख बगवान संकर बोले देवी यदी महाभाग विश्मु तुम ही से परगट हुए है तो उनके बाद उत्पन होने वाले विर मा भी तुमारे इबालक हुए फिर मैं तुमों को ने दिला करने वाला संकर क्या तुमारी संतान नहीं हुआ अर्थात मुझे भी उत्पन करने वा कि शिरिष्टी, सतीती और सहार में तुमारे गुन सदा समरत है उन्ही तिन्नों गुनों से उत्पन हम बर्मा, विश्मु औन संकर नेमानुसार कारिये में तुत्वर रहते हैं अपने आत्मों इस शिरीमद देवी भागवत यानि देवी पुरान ने चंद पंक्तियों में यह पंथमक्त कलि रखान कर दिये हैं नंबर एक बर्मा विश्ण वमहीस नासवान है इनकी जनम मर्टू होती है यह इनकी जीवनी में लिखा है और नंबर दो प्रकरती दुर्गा को कहते हैं नम्बर तीन दुर्गा इन्बर्मा विश्णो महिस की माता है और नम्बर चार है ये कहते हम तो केवल नियमित कारिये ही कर सकते हैं यानि जिसके संसकार में दुख या सुख जैसा है उसको एजिटिज दे सकते हैं उसमें हम कोई परिवर्तन नहीं कर सकते और पांच मां ये हो गया कि रजगुन, बिर्मा, सत्गुन, विश्णु, तंबुन, शिवजी कि इन तीनों गुणों से उत्पन हम तो पुन्यात्माओं अभी तक जो ये ज्ञान दिया करते थे वो दंत कथा थी, अज्ञान था, वो सत्षंग नहीं था और आज तक पवितर हिंदु दर्म के जो गुरु मार्ग दर्सक माने जाते थे रिसीम है, रिसीम अडलेश्वर वो अपने सत्गरंतों से भी परीचित नहीं थे विचारनी ये विशे है कि एक अध्यापक विद्धार्थियों को आउट ओफ सलेबस पढ़ाता है पाठे करम से अलग ज्ञान देता है, वो उनका मितर नहीं सत्रू है तो आज तक जितने भी हमारे पवितर हिंदु धर्म के जो मार्ग दर्सक थे वे टीचर कहलाते थे लेकिन वो टीचर नहीं थे वो महाँ अज्ञानी थे, उन्होंने अपने सद्गरंथों को अर्थाथ पाठे करम की पुस्तकों को भी नहीं डंग से पढ़ा नहीं समझा, एक लोक वेद बना के पूरे मानो समाज को भर्मित कर दिया शिरी मद भगवद गीता लगभग पचपनसो वर्ष पूरव शिरी वेद व्यास जी दौराली पी बद की गई थी और शिरी करसंद जी के स्रीर में प्रवेश करके ब्रहम ने सर पूरस ने अर्थात कालव अगवान ने या बोली थी इस दास को परमात्मा कभीर देव जी ने दिव दृष्टी दी यानि ग्यान दृष्टी दी उसके बाद इसका यथारत अनुआद हुआ इस से पूर्व इस दास से पूर्व जितने भी आज तक अनुआद करता है गीता जी के उन्होंने अर्थों के अनर्थ कर डाले है उधारन के तौर पर सात्मे जह कैठार में स्लोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि अर्दुन ये ग्यानी आत्मा जैसे गीता जी देह नंबर सात्के सलोक नंबर बारा से लेकर पंदरा तक तो तीनों गुनों रजगुन बिर्मा सत्गुन विश्णु तमगुन शिवजी की सथीथी बताई है और ये भी कहा है कि इन तक जिन की बुजी सीमित है वो अन्य किसी की बात सुनने को तियार नहीं फिर ग्यान दाता कहता है ये ब्रहम सरुफिस सोल में और सत्र में सलोक में कि मेरी बक्ती भी चार परकार के करते हैं एक अर्थार्थी आरत नमबर दो और नमबर तीन जग्यासू, नमबर चार ग्यानी. इन तिनों को तो रिजेक्ट किया है, अर्थार्थी, आर्थ और जग्यासू को. ग्यानी के वी से मैं कहा है, कि ग्यानी आत्मा है तो अच्छी, साथ में जा के अथार में सलोक में. लेकिन ये मेरे वाली ही अनुतम गती में सथित रहे अब यहाँ अनुतम का अर्थ एक छटी कक्षा के बत्चे से पूछ लीजिए उत्तम माने अच्छा यानी गुड और अनुतम माने बैड ये धी कोई विक्ती कहीं पर बैड का अर्थ इंग्लिस में बैड का अर्थ और गुड करता है श्रेष्ट करता है तो महामूरक है वो तो यहाँ इन्हों ने अनुतम का अर्थ अतिउत्तम कर दिया कारण क्या रहा अग्यान इनको पता नहीं था कि बिर्मा भी सुनो महिष से उपर भी कोई सक्ती है इनको ये भी नहीं मालूम था कि गीता जी का ग्यान श्री करशन नहीं बोल रहें उसके अंदर पर्वेश करके ये स्री काल भगवान बोल रहे है जो गीता जिद्ध है नमबर 11 के सलोक नमबर 32 में कहता है कि अर्दुन मैं काल हूँ, सब को खाने के लिए आया हूँ, अब परवर्त हुआ हूँ और तु युद ना करेगा तो भी मारूँगा इनको और गयर में जाए कि 21 में सलोक में अर्दुन कहरा है कि हवगवन आप तो इन देवताओं को भी खा रहे हूँ, आप रिशियों को भी खा रहे हूँ और ये सब शद्धों के समुदाए आपके समक से वेद मंतरों से आपकी सतूती भी कर रहे है, आपसे मंगल कामना भी कर रहे है और आप इन सब को खा रहे हूँ तब इसने गयर में जाए कि 32 में सलोक में कहा है कि अर्दुन मैं काल हूँ और अब परवर्थ हुआ हूँ, अब आया हूँ मैं, अब परगठ हुआ हूँ ने श्री करसंदी तो अर्दुन के साथ पहले सी रहते थे, संबंदी थे उसके और अर्दुन फिर ये पूछ रहा है कि है मानुबाओ तुम कौन हो मैं आपको नहीं जानता हूँ, एक रिष्टेदार नहीं जाने, कोई बात हुई है तो उसमें श्री करसंदी नहीं, श्री करसंदी बाहर निकल कर वो काल अपना शरूप दिखा रहा था कि अर्दुन ये है मेरा विराट रूप और इस से पहले किसी ने इसको नहीं देखा था, तेरे अतिरिक्थ और श्री करसंदी तो अपना विराट रूप पांडुओं की सभा में पहले दिखा चुके थे तो ये सब्द भी श्री करसंदी नहीं बोलते अगर वो गीता ग्यान दे रहे होते कि तेरे अतिरिक्थ पहले मेरा ये विराट रूप किसी ने नहीं देखा था वो विरातुरूप रूसॣ-ego stuntr का था च्रीकर्शनद गी विष्णु अवतार है विष्णु जी केवल-si Darekis anni. और यह karlabram एक हजार क्ला का भघवान है जैसे एक तो धुप无ट का वल्लभ हो, एक हजार वाट का हो। एक सोला वड की टूब हो, एक एकजार बाट की टूब हो तो टूब दोनों रोसनी दोनों ही दिखा रही हैं लेकिन अंतर बहुत होता है ऐसे ही इनके विराट रूप मांतर था तो ऐसे ही गीता जी का ग्यान इनको नहीं मालूम था कि गीता जी का ग्यान किसी ने बोला इनकी बुजीक श्री किरसन से उपर उठी नहीं श्री किरसन जी को सर्वेश वर महिश वर मान कर श्री गीता जी के ग्यान का अग्यान कर डाला तो गीता जी दैनमर साथ के सलोक नमर अठारा में गीता ग्यान दाता ये काल कह रहा है कि अर्दुन ये सभी ग्यानी आत्मा हैं तो नेक उद्धार ये प्रमात्मा पाने के लिए अपना सर्वस नुच्छावर किये हुए है लेकिन ये मेरे वाली गटिया अनूतम गती मैही सथित है अपने आत्मा हो अब बिर्म की साधना को या निकाल अपने साधना को अनूतम क्यों कहा अब यहां विचार करो इसरी मत भगवत गीता ग्यान दाता गीता अध्याय नमबर चार के सलोक नमबर पांच और नो में गीता अध्याय नमबर दो के सलोक नमबर बारा में गीता अध्याय नमबर दस के सलोक नमबर दो में यह सफेष्ट करता है कि अर्दुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके है। तू नहीं जानता हूं मेरे जनम और करम अलोकिक हूं। फिर गीता ग्यानदाता सुम कहता है के अर्दुन आठ में जया के तेर में स्लोक में, के मेरी भगति कर और मेरी भगति का जो मंतर है, श्रीमत भगत गीता जया नमबर आठ के, स्लोक नमबर पांच और साथ में, और तेरा में जया आठ के तेरा में, इसका निस्कर समझो ऐसा है के गीता ग्यानदाता कहता कि अर्दुन तुम मेरी भगति कर, युद भी कर और मुझे प्राप्त होगा, और मेरे पाने का मंतर है आठ में जया के तेर में स्लोक में सपश्किया है, ओम इती एकाकसरम बिर्म विवारन मामन समरन ये परियाती तजन देहम सैयाती प्रमामगतिम मुझ बिर्म का केवल एक ओम मंतर है, यह एक मंत्र है और अन्तिम स्वास तक सिमन करता हुआ जो श्रीछ चारन करता हुआ, तो मेरे वाली प्रражबति को प्राप्त होता है अब ओम के नाम से जो गती होनी है वो क्या है? क्या मोक्स होगा? कितना मोक्स होगा? कि ब्रह्म लोग प्राप्ती होगी आठ में जाएके, सोल में स्लोक में गीता जी में लिखा है कि अर्दुन ब्रह्म लोग परियंत सभी प्राणी पुन्रावर्ती में हैं, पुन्रावर्ती कर दिया, इन्हों ने कर दिया कि मुझे प्राप्त प्राणी का पुनरदनम नहीं होता, इसका अर्थ ये बनता है, कि जो ये विद्ध ते माने विद्ध धातु है, ये विद्ध माने जानना भी होता है, कि जो ये नहीं जानते, कि मुझे प्राप्त प्राणी का पुनरदनम ह होता है तो वो मेरी साधना करके बिरम लोक में जाने से भी पुन्रा वर्ती को ही प्राप्त होते हैं बिरम लोक प्राप्त करते हैं और वहां से भी फिर दिनमर तूम ही रहते हैं यदि यहां इनके नुआद को सही माने गीता नुआद करता हूं का कि मुझे प्राप्त का पुनर जिनम नहीं होता ये गीता जी दैया नमर चार के सलोक पांच नो गीता ज्या नमर दो का सलोक बारा और गीता ज्या नमर दस का सलोक दो ये जूटे हो जाते हैं कि ये कहता है मेरे भी जनमर जो तेरे सादक के भी यानि तु मेरा सादक है तो तेरे भी जनमर जो होंग तो यहां इन्होंने अर्थों के अन्रस्कर डाले हैं। अब गीता जी अध्याय नंबर 17 के सलोक नंबर 23 में। कहा कि ओम तथ सत इती निर्देश है ब्रह्मने तिर्विद समरता है। ब्रह्मने मानिव सचीदानंद गनब्रम का। तीन मंतर के ओम तथ सत मंतर की साधना का निर्देश है। नथिंग ऐलस। और कोई मंतर नहीं उस परमात्मा के पाने का। यानि पूर्ण मुक्स कराने का। अब गीता जी जाय नंबर 8 के सलोक नंबर एक में अर्दुन ने पूछा कि आपने गीता ग्यान दाता ने का कि वो परमात्मा कौन है वो परमेश्वर कौन है। आठ में जाय के तीसरे सलोक में गीता ग्यान दाता ने का कि वो परमक्सर ब्रह्म है। यानि गीता ग्यान दाता से कोई अन्य है वो। और फिर पंदर में जाय के एक से लेका चार में सलोक में। और अठार में जाय के बैसट में सलोक में। गीता ग्यान दाता अपने से अन्य किसी परम अक्सर ब्रह्म यानि सर्वय सक्तिमान की सरण में जाने को कह रहा है। उसकी करपा से ही तू परम स्यानती को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा। अठार मेध्या के बैसेट में शलोग में। और गीता जे दाया नमर पंद्रा के स्लोक एक से चार का निश्करस है। कि उल्टा लटका हुआ संसार रुपी वरक्स है। और इसके सभी पार्ट्स को सभी भागों को। जो व्यक्ति जानता है, से वेद वित, वो वेद के तातपरिये को जानने वाला है, अर्थात वोतत वो दर्शी संत है, गीता जे जाया नमबर चार के स्लोक नमबर बत्तीस में आप अभी सुना, उसमें कहा कि जो अभी तक आपको ग्यान बताया, मैंने चोथे जाया के पत्ती तक मंतरों में कोई ऐसी साधना करता है, कोई ऐसी यग करता है, कोई ऐसे यग यग माने धार्मी कनुष्णान करता है, उन से हटकर, चोथे जाया के बत्तीस में सलोक में कहा कि इस परकार की बहुत से विश्टार के साथ यगों की जानकारी, धार्मी कनुष्णानों की जान समंझ, उनको देंड़ोज प्रणाम करने से, कपड छोड़ कर प्रसन करने से, उतत्व दर्शी संत उजे प्रमातम तत्व का अग्यान कराएंगे, उस तत्व अग्यान से प्रिचित कराएंगे. तो यहां पंदर में जाय कि एक से लेकर चार में तत्व दर्शी संत की पहचान बताई है वो कैसा होगा उर्धव मूलम अधै साखम अस्वतम प्राहु अव्यम छंदासी यस्य प्रनानिये तमवेद से वेद्वित उपर को जड़ वाला नीचे को तीनों गुण रुपी साखा वाला ये एक अविनासी पीपल का वर्क्स तुल जानो इस संसारुपी वर्क्स समझो और इसके पत्ते आधी सभी विभाग हैं चंद हैं और ये तमवेद इस अज्ञान में छुपे हुए संसारुपी वर्क्स के स लचानता है सह वेद लitar, वहь तत्वदर सी संत है वहार ये वेद के तातप्री कुछ जानने वाला है। वाह्ग से एक से लेकर चार का गुआ तोतातप्री है स्लोका, ये वो तत्वदर्सी संत है और इस सम्झारुपी वर्क्स की ओपर को जड़ है नीचे उ को तीनो गुन रुपी साखा है, रजगुन पर मास्तगुन विष्णु तंगुन शिवजी तो साखा है, गीता ग्यानदाता कहता है कि इसके बारे में तत्वदर्शी संथ बतावेंगे, उसने केवल इतना ही कहे कर छोड़ दिया है, फिर काय कि तत्वदर्शी संथ की प्राप्ती के उपरा यह जाने के बाद सादक फिर लोड़कर कभी संसार मनी आते, यह वो वास्तों परमगती, यह वो पूर्ण मोक्स, जो परमक्सर ब्रम दे सकता है, यह ब्रम नहीं दे सकता, यह काल नहीं दे सकता, गीता गयान दाता नहीं दे सकता, और जब तक जनमर्तूर समाप्त नहीं होग इसलिए गीता जिद्धैनवर्ठारा के स्लोक बैशनमका के अर्दुन तु सर्वभाव से उस परमेश्वर की सर्णमजा और उस परमेश्वर की करपा से ही तु परमस्यानती को और सासवतम सथानम यानि सनातन परमधाम को प्राफ्थ होगा वो है वो परमपद धाने के बाद कभी लोटकर संसार मनियाते वो सत लोक है सासवत सथान सदा रहने वाला सथान यानि सत लोक हम फिर लोटकर आते हैं साथ मेश्वर के अठारमे सलोक पर गीता जी डाय नमबर आठके सलोक नमबर अब एक में अर्दुन ने पूछा किम तत्वर्म उसका उतर दिया तीसरे स्लोक में आठ में धैके में कियो परम अक्सर बरम है आठ में धैके पांच और साथ में तो गीता ग्यान डाता कहता है मेरी बक्ती कर मुझे प्राप्त होगा लेकिन युद करना ही पड़े गा यानि यहां स्यानती नहीं ओम से स्यानती कभी नहीं हो सकती ओम के जाब से जन Hammart तुसदा रहेगी और करम ये युद करना ही पड़ेगा फिर आठ में धैके आठ नौ दस में यह सपश्ट किया है कि सत्र में धैके तेईसमे सलोक में तो वो मंतर बताया जिस्ता बगवान सचीदानंद गनबर्म मिलेगा। उसकी प्राप्ती होगे और उसकी प्राप्ती के बाद फिर जनम मर्तू कभी नहीं होता, सनातन परमदाम प्राप्त होगा। तो यहां बताया कि उसकी बगटी जो करता है। तत्वादरशी संध के खोज करके तत्वादरशी संध्या यहुपदेश प्राप्त करके ओं तत्सध का। ओं तत्सत यह जाप नहीं है। ओं तो सिधाशर प्रुश्का ब्रृम का। और तत् और सत् ये सांकेती क हैं, तत है ये अकसर प्रुस का, और सत है ये परम अकसर बर्म का परम अकसर प्रुस का जो अठ में जाएंगे तीस इस सलोक में जिसके विसे जान करी दिये हैं. शरीमत भगुत गीता जैय नमर पंदरा के सलोक number 18 और 17 में इतीन पुरुस है, सरपुस अक्सरपुस। सलमे सलोक में कहा कि सरपुस और अक्सरपुस ये दो प्रकार के परभू है, परमात्मा हैं। वास्तर में प्रमात्मा नहीं है, लेकिन इनको भी प्रमात्मा कहते हैं, इनके अंतरगत जितने प्राणी हैं, और इनके सभी के सथूल सरीर यानि नास्वान है, ये भी नास्वान है दोनों प्रभू यानि पुरुस, और इनके अंतरगत जितने प्राणी वो भी नास्वान ह तो किसी की भी निया, मर्ति अगद एक उत्य की भी ना मर्ति。 अब पंदर में दया के, 17 स्लोक में पर कंसेप्ट करियर कर दिया, कि उत्तम पूर्शेतु अन्य है. उत्तम पूर्शेट परमात्मा, वो पर्मक्सर ब्रम की तरफ संकेत है, जो संसारुपी वर्क्स की मूल है और उस मूल से सब को आहर पराप्त होता है पूरे संसारुपी वर्क्स का उसी से पोषण होता है वर्धी को पराप्त होता है तो पंदर में जाय के सतर में सलोक में गीता ग्यान दाता कह रहा है कि वो उत्तम पुरसे तुए ने है और परमातमा है थी उधारते जिसको परमातमा कहा जाता है और वो उत्तम पुरस रिष्ट परमातमा तो कोई और है सोल में सलोक में वरनित इन दोनों सरपुरस और अक्सरपुरस से कोई और है वो कौन है, वो प्रमक्सर पुरुस है, प्रमक्सर ब्रहम कहो, प्रमक्सर पुरुस कहो, उसको पूरन ब्रहम कहो, या उसको सत्य पुरुस कहो, सत्य माने विनासी, पुरुस माने प्रभू, और वही यह लोग तर्रम आवी से भी बरती, वही तीनों लोकों में परवेश करके सब का धारन पोशन करता है अवे इस्वरे वो है वास्तो में विनासी परमेश्वर वो है वास्तो में विनासी परमेश्वर अब आठ में जाएके आठ नो दस सलोक में सफष्ट किया है कि अर्दुन जो उस परमक्सरब्रम की साधना करता है जो आठ में जाएगी तीसरे स्लोक में गीता ग्यान दाता जिसके इसे बता रहा है उसकी जो बक्जी करता है उस मंतर से जो तत्वदर्सी संद से पराप्त करके वो फिर उसी को पराप्त होता है उसको पराप्त होता है तो वो अविनासी परमात्मा है वो तो सतलोक में रहता है, सनातन परम धाम में रहता है, तो इस परकार जीव का मोक्स होता है, अब हमारी पवित्र स्रीमत भगत गीता ये ग्यान दे रहा है, और गीता ग्यान दाता, अपनी साधना को अनूतम बता रहा है, और ये अग्यान आधार से अनुआद करता हमारे ग इन अनर्त कर डाले है। अठार में जाय के 66 में सलोक में गीता ग्यान दाता कहता है, के सर्वय धर्मान परितज माम, मेरे सतर की जितने भी धार में करियाएं हैं, अनुष्ठान हैं, वो मुझ में त्याग दे, यानि मुझे सौप दे, जैसे ओम तत्सत्मतीन मंत्र हैं, सत्मी सांग के दीक हैं, ओम तो ब्रम का है, काते मेरे सतर की जितनी पूझाएं तूने की हैं वो मुझे दे दे, और उसके पस्चात उस परमेश्वर्द की एकम सर्णम वर्द, एकम जिसके बराबर दूसरा नाहो एदुवितिये, शर्व सक्तिमान यानि परमक्सरब्रम उसकी सर्णमे वरजमाने जा जाना होता है इन अग्यानियों नहीं सब वरजमाने आना करखे आजा, मेरी सर्णमा आजा फिर ये गीतागान दाता कहता है कि एहम तवा सर्व पापे वो मुक्षामी मासुच फिर मैं तुझे सब पापों से मुक्त कर दूँगा तुझे इंता ना कर हम क्या करते रहें जैसे तत्वग्यान के अभाव से प्रम संत मिले नहीं ओम नाम का जाप और गीता जी दैनम्बर तीन के सलोक नम्बर दस से लेकर पंदरा में जो अनुष्ठानों की जानकारीदी है यगों की वो पांच सो यग करते रहें ओम नाम का जाप करते रहें और इसके परतीफल को हम बिर्म लोग प्राप्च करके वहां भोगते रहे और बिर्म लोग में जाने के बाद फिर्म वापिस जरमर चुम रहे हमारे उपर ये दंड बना रहा और पाप के आधार से हम नर्क भी जाते रहे अब जब हमें परमक्सर बन मिल जाते हैं उस सत नाम के जाब से दो अखर के सत नाम के जाब से हमारे पाप नास हो जाते हैं और हम क्या करते रहे पुन तो हम सुरग में खाते और पापों को भोगने के लिए इसने नरक बना रखा उस नरक में हम भोगते दुख पाते दंड पाते और फिर चुराशी लाख योनियों के कस्ट भी भोगने पड़ते यहां का ऐसा विधान है तो यह क्या कहता है कि जब तू उसकी सरन में चला जाएगा तो मेरे सतर का जो अपना पुन था वो बरबाद कर देते थे उस पुनों को हम इसको दे देंगे हम इसके रणी हैं कैसे रणी है कि इस काल भगवान ने सत्तर युग सत्तर युग तपस्या करके और तू सट युग एक तब इसने ये 21 बर्मांड पराप्स किये थे प्रमक्षर ब्रहम से इस सर पुरस ने सर ब्रहम ने और यह आप देख रहे हैं परत्वी कैसे घूम रही है यह स्वम भी घूम रही है ऐसे और यह ऐसे भी घूम रही है हम इसमें अपनी गलती से अपनी मर्दी इसके साथ बैठ कर आगे इसके विवान में यहां आगे हम सोड़ा संख कोश की दूरी पहे अब यहां आने के बाद इसने हमारा दुरपयोग किया हम जो पुंजी लेकर आये थे हम बड़े सेठ सावकार के पूतर थे परमकसरवर्म के पूतर पूतरी थी और हम बहुत दनी थे जैसे हम अपनी पूरा पुंजी लेकर साथ आये थे उस पुंजी को इसने टेक्स लगाया हमारे उपर उपर स्वर्ग रखे जैसे महा स्वर्ग बना रखा उपर उसमें रखे और वहां के चारजिज रख दिये इतने चारज होंगे परती दिन की तो ये उससे अपना काम चला रहा है अब जैसे इस परस्वी पर हम आये ये पर्थवी घोम रही है विमान कीत रहे तो इसका जो चारज इसने रख रखा है वो चारज घंसे लेता है अपना अत्मा जैसे एक वार यह थाज यहां से दिली से पुना गया था जाज में, एर पलैन में, तो वहां से वहां तक का किराया लगबग 6,000 रुपे था, और उसके अंदर ही सारा चाह, पानी, खाना, शारी वेस्था करते हैं, और वो पोने दो गंटे लगे वहां से दिली से लेकर पुना तक के, पोने दो गंट के उसने 6,000 रुपे चारज की, और हम बैठे इसके विमान में किरा कितने दिन तो यह कहता है, मेरा किरा दे मुझे, जब छोड़ू तुझे, हम फिर इसका किरा दे देंगे इसको, अब फिर हम इसके जो पुन्जी को बरबाद करते थे, वो ना करके इसका जितना चारज है इस वक्ती का, इसके सतर की वक्ती का, इसको दे देंगे, फिर यह हमें गदे कुते सूर नहीं बनाएगा, या बांद कर नहीं रखेगा, इसलिए अठार में दाय के 66 में स्लोक में यह गीता ग्यान दाता, सरपुरुष है, श्री किरसन मैं बोल रहा है, यह ब्रहम है, यह का अठार के मेरे सतर की सर्व धर्मान परितज माम, अठार में जाय के 66 में स्लोक मेरे सतर के सभी धर्मे कनुस्ठान पूजाय मुझे दे दे, मुझे त्याग दे, छोड़ दे, मेरा करनमुक्त हो, मेरा करजा दे, फिर एकम सरणम वरज, फिर उसर्व सक्तिमान परमात्मा की स तरनमे वरद माने जाओ, प्रमक्सर वर्म की शनमे जाओ, और इन अज्ञानियों ने सब ने अनुवाद कर रख्या, आओ, यानि गो माने जाना होता है, अंग्रेजी का वरड है, और कोई गो माने आना लिखता है, कितना विद्वान होगा उठिटूड है, और इन अज्ञानियों ने ऐसा कर रख्या, राज तक हम आख्यां बंद करके, इनको महाविद्वान मान कर, इनकी सब अज्ञान और ग्यान को हम स्विकार करते रहे, सत्मान ते रहे, इन्होंने हमें डबो डाला, अब स्री मद्भगत गीता में स्री करसंद जी का कोई रोल नहीं है, यह पूरा रोल काल का है, काल यह सरपुरुस है, किस बिर्मान का स्वामी है, और इसने यहां साप लगा हुआ एक लाख मानु स्री धारी प्राणियों का निताहर करने का, जिस कारण से इसने हमें अज्यानी बना करके, यह बाई फोरस रोका हुआ है, बल पूर्वक रोक रखा है, सब कारिये बल पूर्वक रोक रखा है, हमारे अदर ऐसा इसने फीड कर दिये गुने, कि हम यह प्राणी वीवस ओकर के उनके वसकारिये करता है, जैसे कोई सराब भांग पी लेता है, फिर उस जीव के वसका नहीं रहता है, वो कैसी गती भी दीक रहे हैं, तो ऐसे हमारे साथ इसने करक्या है, बच्चे उत्पन कराता है, खाता है, आप जैसे कसाई बकरियों को इकठा छोड़ देता है, वो संदान उत्पती करते हैं अपनी वासना के वस हो करके, और उन बच्चों उनकी खूब ममता भी होती है, और काल उनको कसाई खाता है, और वो उनको अपने बच्चे मानते रहती हैं, यही सतीची प्रमात्मा कबीर जी ने बताई, कि तुम यहां कसाई के लोग मरे रहे हो, इस काल के लोग मरे रहे हो, और यहां तुम्हारी जनब मर्तू कभी समावत नहीं हो सकती, और यह दुख तुमें सदा बने रहेंगे, चैसे सुर्ग में जाओ, चैसे मां सुर्ग में जाओ इसके में, वहां पूरा होते ही समय वापिस फिर यहां लोट कराना पड़ेगा तो परसंग चल रहा है कि हम यहां उसी पर आते हैं कि साथ में जाके अठार्मे स्लोक में गीता ग्यान दाता ने अपनी साधना अपनी गती को भी अनूतम कहा है ऐसरेष्ट कहा है क्योंकि जनम मर्टू मिटे नहीं पूरुन मौक्स हो नहीं सकता सनातन परम धाम प्राप्त नहीं हो सकता और सनातन परम धाम प्राप्त होए बिना सान्ती नहीं हो सकती तो वह गती फिर विवर्थ है यूजलेस है अनूतम है गटिया है इसका उधारन देते हैं क्या बताते हैं प्रमात्मा कबीर देव जी ने अपना तत्व ग्यान अर्थात सचीदानद घंबन की वाणी स्वेमागर के बोली है और वही ग्यान आदनिय ग्रीबदास साहिब जी में फीड करके उनके मुकमल से बाहर निकल वाया है उसमें क्या बता है बैतर अक्सोनी अक्सेकरी चुनकरिसी स्वर एक ये देधारें जोरा फ्रेये सभी काल के भेख बैतर अक्सोनी अक्सेकरी ख्यमाने नास कर दिया बैतर अक्सोनी का किसने चुनक नामक एक रिसीवर ने रिसीषवर देख कितनी गयर सब्द लाया है मालेक निन के साथ है एक तो रिसी सिंपल एक रिसी एक रिसी स्वर रिसियों में भी सरेष्टों से भी सरेष्ट उस रिसी के ये लक्षन है क्या कि बैतर अक्सोनी मान दाता चकरवरती राजा की बैतर अक्सोनी का नास कर दिया खा गया अक्सेकरी बैतर अक्सोनी अक्सेकरी चुनकरी सिंपल एक ये देधारें जोरा फ्रें ये सभी काल के बेखें ये देधारें जोरा जोरा वहने मोहतें जिनको तुम रिसी महरिसी मानते थे प्रमात्मा कहते हैं और जो ब्रह्म तक के पुजारी थे ये सरपुरुस के पुजारी थे ओम नाम का जाब करते थे वेदानुसार वो कहते हैं साधना करते हैं वो काल तक के पुजारी हैं ब्रह्म तक के पुजारी हैं काल के भेख हैं यानि काल के उपासक हैं बेक होता है, उपासक समोँ, उसमेंशे ये एक हैं, कहते हैं, या दे धारें जौ्रा फिरें, तुम रिसी समझो ये तो एटम बम फिरें हैं शरीरदारी, ये मौत फिरे चलती फिरती, जरा सा कोई कह दे उसने फूग दें, एसी शिद्धियों से युगत हैं ये अर तुम रि रिसी महर रिसी मानते हैं उनको तो यहां बताए हैं कि इस काल के पुजारी इसलिए यह अनूतम है यह साधना कि बैतरक सौनी अक्से करी चुनक रिसी स्वर एक और यह दे धारें जवरा फिर है तो में रिसी को हुए तब मौत आंड़ा है यह मौत बटक रही है तुम्हें द के भेखे दुर्वासा को पे तहां समझन आई नीचे चपन क्रोड यादो कटे मचीर धिर की कीचे प्रमात्मा बता रहे हैं कि दुर्वासा को पे तहां और समझन आई नीचे देखा हम देने दुर्वासा जैसे ने महरेशी तोब मानने थे और प्रमात्मा इनको नीचे कहता है यह इसे नीचे थे कैसे थे के चपन क्रोड यादो कटे और मचीर धिर की कीचे कीच माने गार्या कीच चडे यह देधारें जोरा फिरें सभी काल के भेखे अवेक्स में अभी दोन्नो उधारन सुनाते हैं आपको अभी यह जशे चुनक रिशी थे यह ज्यानी आत्मा थी अब फिर आते हैं जाये के शोला और सतरा और अठारा पर इसमें लिखा है कि चार परकार के सादक मेरी साधना करते। गीता ग्यान दाता सरपुर स्री किर्षन में प्रविश करका बोल रहा है, किरा कि मेरी साधना निब्रन साधना भी चार परकार की करते हैं। नंबर एक आरत, अर्थार्थी और जग्यासु और ग्यानी। आरतों होते हैं, जो संकट निवारन के लिए वेद मंत्रों के द्वारा ही कोई अनुष्ठान करते हैं। अर्थार्थी वो होते हैं, जो धन लाब के लिए, अपने व्योसाय में बढ़तरी के लिए, वर्धी के लिए, वेद मंत्रों से ही कुछ जंतर मंत्र करते हैं। और किसी और अन्य किसी गरंद से कोई सयोग नहीं लेते हैं। और तीसरे जग्यासु जैसे जोना प्रमात्मा की चाने वाली आत्मा हैं, गर से बाहर ने के लिए बंदर पुरस हैं। और संतों को मिले रिशी मैरिशियों से मिले। उन से ज्ञान प्राप्त करके और स्वयम ही वक्ता बनगे प्रमात्मा पाने की चेष्टा नहीं। उन जग्यासु ने ज्ञान गरहन करने की इच्छा में जीवन विर्थ कर दिया। और वक्ता बनके सुनान लगे। ये भी तीनों विर्थ बताए हैं। और चोथा ग्यानी ये चोथी प्रकार का जो ग्यानी है इसके विसे में कहा कि ये मुझे पसंद है। और इसको मैं पसंद हूँ। इसको मैं अच्छा लगता हूँ और ये मुझे अच्छा लगता है। कौन कहता है गीता ग्यान दाता। अब गीता ग्यान दाता इसको अच्छा क्यों बताती है कि साथ में दैके बारा से लेकर पंदरा में तीन नो गुण रजगुन बिरमाशत गुण विश्नुतम गुण शिवजी की साधना करने वालों को गीता ग्यान दाता कहता है कि ये राक्स सुभाव को धारन के वे मुनस्चों में नीच दोशित करम करने वाले मूरख मेरी बगती नहीं करते है गीता जी दह नमर साथ के सलोक नमर बारा से पंदरा में तीन नो गुण रजगुन बिरमाशत गुण विश्नुतम गुण मेरी बुदी सिमीत हैए वो मेरी bhakti नहीं करते है ये मूमुरख अपनी बगती के विसे मता रहा है ये च्यार प्रकार के करते है इन च्यार प्रकार में से भी फिर ज्ञानी को कहता है कि ये ज्यानी मुझे पसंद है मुझे अच्छा लगता है क्योंकि इसने मेरी भक्ती की और इसको मैं अच्छा लगता हूँ क्योंकि ग्यानी वो होता है जिसको ये ग्यान हो जावे है कि मन उस जीवन का उदेश से क्या है उसको उदेश से का पता लगता है कि उदेश से क्यों यही है का चुटकारा तो कियुल पर्मक्सरब्रम की सर्ण में जाने से होगा। एक विचार करना पुनात्मों जैसे अभी आपको सुनाया के अठार में जै के बैसेट में सलोक में कहा है कि अर्दुन तु सर्वा भाव से उस परमेश्वर की सर्ण में जा उसकी करपा से ही तो परमेश्वर की उस परमपद की खोज करनी चाहिए तत्व दर्स्थी संत की प्राप्ती के उपरांत जहाने के बाद साह्वर कर कभी संसारमन यहाथे और अपनी जानकारी चो तोथे ज़य के पांस में और नो में झाता हूँ अर्दुन तेरे और मेरे बोजनम हो चुके तो नहीं जानता मैं जानता हूं तो इसे से दोगा कि वो अपने से किसी अन्य परम अक्सर बरम की तरफ संकेत करा है कि उसकी संद मा जाने से मोक्स होगा तो इन गैनी आत्माओं ने वेदों को पड़ा क्योंकि तो इन गैनी आत्माओं को जिन्होंने वेदों को पढ़ा उसमें उनको ये जानकारी होगी कि तीन अगुन की बगती नहीं करनी चीए इसे मोक्स नहीं हो सकता फिर उनको ये भी ज्यान होगा कि मुनस जीवन केवल मोक्स प्राप्ती के लिए प्राप्त है फिर इनको वेदों से ये भी जानकारी हुई कि पूर्न मुक्स तो उस समर्द सक्ति से होगा पूर्न परमात्मा से होगा अब चारों वेदों में केवल वे ओफ वर्षिप तो बरह म तक की है और जानकारी प्रमक्स बरह म किए अब इनको तत्वदर्सी संत नहीं मिला रिषियों को, ग्यानियों को, उन्होंने स्वयम निस्करष निकाला श्री ब्रमाहजी से डिस्कस करके, क्योंकि श्री ब्रमाहजी को चारों वेद प्राप्थ हुए थे, सागर मंथन में, और ब्रमाहजी ने वेदों को पढ़ा, जैस उसने समझा, क्योंकि इनकी बुधी ब्रम के आत्म है, काल के हात्म है, और ब्रमाहजी का जब जनव हुआ, जब वो युवह हुआ, तब तक वो बेहुस था, अचेत था, फिर कमल के फूल पर इसको रख दिया गया, वहाँ इसको सचेत किया गया, तो इसने देखा, मैं कहा से आगया, मेरा क्या उदेश से है, तो इस काल बगवान ने आकासवानी करी कि तब करो, तब करो, ब्रमा जी ने हजार वरस तक तब किया, जब इसमें सिद्धी आगी, उचारज हो गया, तब इसने आकासवानी करी कि अब सिरिष्टी करो, तो वो जो आकासवानी थी, वो वा थीत बिर्म की काल की, सरपुरस की, और बिर्मा ने सवच लिया ये प्रमात्मा की आकासवानी है तब करना। ये तो इसको वेद प्राप्त होने से पहले आकासवानी हो चुकी थी, फिर जब ये तिन्नो भाई कठे हुए, इनको आदेश दिया दुरुगा ने कि जाओ तुम सागर मन्थन करो, तो दुरुगा जी के आदेश से तिन्नो ने रजगुन बिर्मा सत्कुन विश्मुतम गु कहा है कि वाई्यू अनिलम बस्मानतम अथिदम अमरतम वाई्यू अनिलम अमरतम अथिदम बस्मानतम सरिरम, ओम कर्थू समर, किलवे समर और कर्थूम समर। ओम नाम का जाप है, काम करते करते सिमन करो, विशेश कसक के साथ, यानि सर्धा के साथ सिमन करो, किलबलाहट के साथ, ररंकार धुन से, यानि एक ऐसे ररंकार धुन यह नाम देते हैं बांच नामून में नहीं, ररंकार का अर्थ है, जैसे मरता हुआ अदमी अपनी जीवन आतना करता है ऐसे ऐसे इस मंतर में सरधारक है जो भी जाप करें तो कहते हैं फिर और काम करते करते शिमन करो ओम नाम का जाप करो तेरे सियों ने ये जान लिया कि ओम इज दा मंतर ओफ कम्प्लीट गॉड करते हैं से तो काम करते हैं ठेमन करते हैं सकती सियोंगा आप बादय करते हैं साहची अनव स्थram안 झाल झाल